हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम आज के चैप्टर में बात करेंगे कि आज के लेक्चर में कि भारत के संविधान में जो अलग अलग देशों से जो विषय लिए गए हैं उन विषयों पर बात करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया कि किस प्रकार भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ, संविधान सभा ने क्या भूमिका निभाई और किस प्रकार प्रारूप समिति की भूमिका रही, किस प्रकार दो सौ निन्यानवे दो सौ निन्यानवे संविधान सभा के सदस्यों ने लगभग दो साल ग्यारह महीना और अठारह दिन में भारत का जो संविधान बनाकर तैयार किया गया। और उन्होंने दुनिया के जो देश भारत से पहले आज़ाद हो चुके थे और उन्होंने अपना संविधान बनाया, तो उन संविधानों में क्या क्या अच्छी अच्छी विशेषताएँ थी, अच्छी अच्छी बातें थी जिनको भारत के संविधान सभा के लोगों ने अच्छा लगा और उसको भारत के संविधान में भी शामिल किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जो भारत का मूल संविधान है। तो आप आपको बताया था कि दुनिया का सबसे बड़ा और लिखित संविधान है, तो उसमें जो मूल संविधान है जो 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 में बनकर तैयार हुआ था, जो देश को समर्पित किया था संविधान सभा में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को, जो उस समय उनके स्थायी अध्यक्ष थे। उस समय भारत के संविधान में 22 भाग और दो सौ पिचानवे, तीन सौ पिचानवे, बाईस भाग और तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां उस समय उसमें शामिल थी। बाईस भाग, तीन सौ पिचानवे आर्टिकल और आठ अनुसूचियां उस समय शामिल की गई। और इन बाईस भागों में क्या क्या चीज़ शामिल थी उसको एक क्रम वाइज सीक्वेंस में हम उस पर चर्चा करेंगे कि इन बाईस भागों में क्या क्या चीज़ शामिल की गई है, जिसे अच्छे तरीके से समझा जा सकता है। सबसे पहली बात आती है मौलिक अधिकार। जब देश का नागरिक होता है उसके खुद मौलिक अधिकार होते हैं और मौलिक अधिकार व्यक्ति के अपने अस्तित्व को अपना विकास करने के लिए और स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति के लिए या फिर अपनी प्रतिभा को निखारने के लिए उनको कुछ अधिकार दिए जाते हैं जिनको हम मौलिक अधिकार कहते हैं। तो वर्तमान समय में हमारे जो नागरिक है, जो भारत का नागरिक है, उसके छह मौलिक अधिकार, सिक्स फंडामेंटल राइट है। और ये जो व्यवस्था है मौलिक अधिकार की, ये दुनिया में सबसे पहले अमेरिका, जो आपको बताया था दुनिया का सबसे छोटा और सबसे पहला लिखित संविधान है यूएसए अमेरिका का, तो उस संविधान में ये व्यवस्था की गई है कि मौलिक अधिकार की, इनको भारत के संविधान में शामिल किया गया। सर्वोच्च न्यायालय की आपको बताया था लोकतंत्र के तीन स्तंभ होते हैं, तीसरा स्तंभ जब आपको बताया था न्यायपालिका, तो भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय है वो वही व्यवस्थाओं को देखता है, वह मौलिक अधिकार है, उसमें किसी प्रकार के नागरिक का मौलिक अधिकार का हनन तो नहीं हो रहा है, कभी उनका शोषण तो नहीं किया है, इन सब की व्याख्या करता है और उन सब की रक्षा के लिए काम भी करता है। और राष्ट्रपति का निर्वाचन है, किस प्रकार राष्ट्रपति का चुनाव किया जाएगा, ये व्यवस्था आपको बताया था। सबसे पहले दुनिया में राष्ट्रपति का पद अमेरिका में बना था। और वित्तीय आपातकाल, जब देश में पैसों की कोई दिक्कत आती है, उससे संबंधित कोई समस्या देश में उत्पन्न होती है, तो वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था भी अमेरिका में थी। अमेरिका के संविधान में उसको भारत के संविधान में शामिल किया गया। इसके साथ साथ बात करते हैं ब्रिटेन की। ब्रिटेन एकल नागरिकता, मतलब भारत में एक जैसे कोई व्यक्ति स्टेट में जैसे हरियाणा में कोई रहता है तो उसको ये नहीं है दोहरी नागरिकता का मतलब ये होता है कि वो हरियाणा हरियाणा में नागरिकता दी जाएगी और देश के लिए उसको अलग नागरिकता। लेकिन चाहे वो किसी स्टेट किसी डिस्ट्रिक्ट का कहीं का भी हो, लेकिन उसको पूरे देश में कहीं पे भी आने जाने की किसी प्रकार कोई पाबंदी नहीं थी और एकल नागरिकता का प्रावधान था। इससे पहले क्या होता था कि जब आपने सुना होगा धारा तीन सौ सत्तर जो जम्मू कश्मीर में पीछे हटाई गई थी, तो उसमें भी यह था कि उसको भारत का नागरिक तो था, लेकिन उसको नागरिकता जो जम्मू कश्मीर का नागरिक होता है उसको विशेष सुविधा दी जाती थी। इस तरह की जो व्यवस्था थी उसको ख़त्म किया गया। तो भारत में एकल नागरिकता की जो व्यवस्था है संविधान में शामिल की गई, वो ब्रिटेन से ली गई है। विधि निर्माण मतलब देश में जब कानून बनाने की प्रक्रिया है, जो संसद महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, राज्यसभा लोकसभा ये जो अपना काम करती है, तो जो कानून बनाने की प्रक्रिया है ये व्यवस्था भी सबसे पहले ब्रिटेन में थी और वहाँ से भारत के संविधान में इसको ग्रहण किया गया है, शामिल किया गया है। इसी के साथ साथ पीएम का पद, प्रधानमंत्री का पद भी पूरी दुनिया में सबसे पहले आपको बताया था इंग्लैंड ब्रिटेन में बना था, यूके में बना था, उसकी जो व्यवस्था है उसको भारत के संविधान में शामिल किया गया। संस-, संसदात्मक, संसदात्मक व्यवस्था मतलब एक राज्यसभा और लोकसभा की जो व्यवस्था है ये भी भारत में इंग्लैंड से ली गई है। जब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया देश की, ऑस्ट्रेलिया देश से जो भारत के संविधान में जो विषय लिए गए हैं उसमें एक तो प्रस्तावना है, और प्रस्तावना अपने आप में एक ऐसी व्यवस्था है संविधान में जो पूरे देश की, या फिर आप बात करते हो कुंजी के रूप में, संविधान की कुंजी के रूप में एक ऐसी व्यवस्था है जो पूरी व्याख्या कर देती है अपने आप में पूरे संविधान की विशेषताओं की। समवर्ती सूची, वे सूचियां जिन चीज़ों की व्यवस्था संघीय व्यवस्था या राज्य व्यवस्था में जिन चीज़ों की व्यवस्था नहीं होती उसको संघीय सूची में शामिल किया जाता है। संसदीय विशेषाधिकार की संसद का क्या विशेषाधिकार होता है, ये व्यवस्था भी हमें ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली है, उनको शामिल किया गया है। केंद्र और राज्य सरकार की शक्तियों का बंटवारा, कि केंद्र सरकार क्या काम करेगी और राज्य सरकार क्या करेंगी, कि इन दोनों की शक्तियाँ बांटी जाए और इन दोनों में आपस में किसी प्रकार का विरोधाभास ना हो, किसी प्रकार का आपस में विवाद उत्पन्न ना हो, इसलिए केंद्र के और राज्य सरकार की शक्तियों को भी बांटा गया है। इसी के साथ साथ बात करते हैं कनाडा। कनाडा देश से एक और चीज़ भारत के संविधान में शामिल की गई है, वो ये है राज्यपाल की नियुक्ति। कितना राज्यपाल कैसे नियुक्त किया जाएगा। और आपको पता है किसी राज्य की जब हम बात करते हैं मुख्यमंत्री है उसको शपथ भी राज्यपाल दिलाता है और राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और वह उसके प्रतिनिधि के रूप में राज्य में काम करता है राज्यपाल। उसके बाद रूस की बात करते हैं तो जिस प्रकार मौलिक कर्तव्य होते हैं कि भैया व्यक्ति के लिए जो मौलिक अधिकार अधिकार दिए गए, उसके साथ साथ मौलिक कर्तव्य कि भाई आपको अपना, आपका अस्तित्व बचाने के लिए या अपने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक रूप से विकास करने के लिए आपको कुछ आज़ादी दी गई है, लेकिन उसके साथ साथ आपको कुछ देश के प्रति कर्तव्य भी है। तो ये मौलिक कर्तव्य की जो व्यवस्था है ये भारत में रूस से ली गई है। वर्तमान समय में भारत में जो मौलिक कर्तव्य हैं उनकी संख्या ग्यारह है। तो आपको बताया किस प्रकार भारत के संविधान में अलग अलग विषयों से संबंधित संविधान में दुनिया के अलग अलग देशों का जो संविधान बना उनसे जो उचित और अच्छी जो बातें थी जो संविधान सभा ने लगा उनको शामिल किया गया। आप इसमें बड़ी आसानी से देख सकते हो कि जो भारत के बीस बीस भाग हैं, वैसे बाईस थे मूल संविधान में, लेकिन विशेष तौर पर हम इन पे बात करेंगे। जो भारत के संविधान में अलग अलग विषय लिए गए हैं और किस भाग में क्या क्या वर्णन किया गया है। पहले जो भाग उसमें संघ एवं राज्य रा, उसका राज्य क्षेत्र कि किस प्रकार का भारत एक संघात्मक देश है, राज्यों का एक संघ है, उसमें किस प्रकार की व्यवस्था की गई है, ये अनुच्छेद एक से चार है। नागरिकता भारत के कोई भी व्यक्ति है उसको कैसे नागरिकता प्राप्त होती है, क्या क्या उसमें योग्यताएँ होनी चाहिए जिसके आधार पर भारत का नागरिक बन सकता है। उसके बाद मौलिक अधिकार है, उनका वर्णन किया गया है। मौलिक अधिकारों की संख्या आपको बताया था छः है। फिर नीति निर्देशक सिद्धांत भाग नंबर चार है और भाग नंबर चार में ही एक और चीज़ जोड़ी गई जो आपको बताया था कि जो मौलिक कर्तव्य है रूस से लिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य क्या है इनकी व्याख्या की गई है। संघ क्या है, भारत का जो पूरा देश अलग अलग रा, राज्यों को मिलाकर केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर एक देश का स्वरूप, एक राज्य का स्वरूप मिला है, उसको संघ कहते हैं। राज्य के जो गठजोड़ को या मिलाने की जो व्यवस्था बनती है वो संघ मतलब के एक समूह को परिभाषित करता है। फिर राज्य की क्या व्यवस्था है, क्या कर्तव्य है, संघ और राज्य के क्षेत्र, मतलब भाग नंबर जो आठ की बात करते हैं उसके अंदर ये दे रखा है संघ और राज्य क्षेत्र, मतलब संघ का क्या काम है और राज्य का क्या काम है, इनके सबके कार्य करने की शक्तियों का बंटवारा किया गया है। संघ और राज्यों के बीच संबंध किस प्रकार एक दूसरे के साथ ये मिलकर काम करेंगे। भाग नंबर चौदह की बात करते हैं तो संघ और राज्यों के, के अधीन सेवाएँ कि मतलब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको बंटवारा करके दोनों राज्य और संघ में किसी प्रकार का कोई विरोधाभास ना हो, इसलिए उनकी सर्विसेज वो क्या क्या काम करेंगे, उस चीज़ की व्यवस्था की गई है। निर्वाचन, निर्वाचन मतलब होता है इलेक्शन डिपार्टमेंट, जो चुनाव आयोग है उसकी व्यवस्था की गई है। उसके बाद राजभाषा कि भारत की रा, राज्य भाषा कौन सी होगी, राष्ट्रभाषा कौन सी होगी, एक होती है राजभाषा और एक होती है राष्ट्रभाषा। तो इन सब चीज़ों का एक एक करके व्याख्या की गई है। उसको हम अगले अगला जो हमारा लेक्चर होगा उसमें एक एक करके इन सब की व्याख्या भी करेंगे। आपातकाल की व्यवस्था की गई, इमरजेंसी, जब देश में कोई युद्ध हो जाए या भारी आक्रमण हो जाए तो उसको कैसे देखना है, या फिर किसी राज्य में पूर्ण बहुमत से सरकार नहीं बनती है तो उसके समय कैसी व्यवस्था है को नियंत्रण में करके इमरजेंसी लगा के किस प्रकार उसको देखना है, या फिर देश में अगर पैसों की दिक्कत आ रही है, वित्तीय आपातकाल है, उसकी व्यवस्था भी देखी जाती है। उसके बाद है संविधान संशोधन। जब समय की आवश्यकताओं को देखते हुए ये माना जाए कि संविधान में आपको सुधार होना चाहिए या संविधान में कुछ नई चीज़ें जोड़नी चाहिए, तो उसके हिसाब से उसकी जो व्याख्या या फिर उसके अंदर कुछ सुधार जो किया जाता है उसको संविधान संशोधन कहते हैं। तो ये चीज़ें हमने आज पढ़ी और इन सभी चीज़ों को जानने का प्रयास भी एक किया गया कि भाई किस तरह के भारत के संविधान में विषयों को शामिल किया गया है और किस प्रकार दुनिया का सबसे बड़ा संविधान जो हाथ से लिखा हुआ है वो हमारे सामने है, तो उसको जानने का हमने प्रयास किया। और कल के लेक्चर में हम जो बात करेंगे वो संविधान के जो विभिन्न ये प्रमुख भाग हैं इनकी एक एक करके व्याख्या करेंगे, जिससे आसानी से उन चीज़ों को हम समझ सके और एक देश के अच्छे नागरिक का और संविधान का पालन करने के लिए अपने आप को तैयार कर सके। Thank you.